देखें क्रामी न्यूज यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं कॉंग्रेस दोरा लागू की कई इमर्जन्सी को आज 43 साल पूरे हो चुके हैं जिसके चलते भाजपा ने 25 जून को पूरे देश में इसे ब्लैक डे की तरह मनाने का फैसला किया है बता दें कि ततकालिन प्रधान मंतरी इंद्रा गांधी ने साल 1975 में इस एमर्जन्सी को लागू किया था जिसके विरोध में भाजपा सरकार आज और कल ब्लैक डे मनाएगी चानकारी के मताबिक बिजेपी इस ब्लैक डे के बहाने कांगरिस को गेरने की तयारी में है 25 जून यानि आज भाजपा देश भर में ब्लैक डे मनाएगी और 26 जून को बिजेपी एक साथ कॉंग्रिस के खिलाफ पूरे देश में प्रेस कॉंफरेंस करेगी खबरों की माने तो प्रेस कॉंफरेंस के जरिये बिजेपी के मंतरी कॉंग्रिस पर हमले की तयारी में है इसी के साथ भाजपा मंतरी अमिश शाह 26 जून को गुजरात में प्रेस कॉंफरेंस करने वाले हैं आपको बता दें कि इस बार विजेपी पूरी राजनीती के साथ एमर्जेंसी के खिलाफ मैदान पर उतरने की तयारी कर चुकी है 25 मई 1975 में राष्टपती फक्रु दीन के हस्ताक्षर के बाद से ही देश में अपातकाल लागू कर दिया गया था बतादे कि इस अपातकाल के दोरान 26 जून की सुभा तक ज़र प्रकाश नारायन मुरारजी देसाई के साथ ही तमाम बड़े नेता गिरहतार कर लिए गये थे गौर तलब है कि 25 जून को बिजेपी द्वारा मनाये जाने वाले ब्लैक डे में केंदरी मंत्रियों समेथ पार्टी के सभी बड़े नेता हिस्सा लेने वाले हैं इसी के साथ बतादे कि 25 जून 1975 की राथी ततकालिन रास्टपती के अपातकाल के आदेश पर हस्ताक्षर किय गए थे और अगली ही सुबा इंद्रा गांदी ने पूरे देश में अपातकाल लागू करने की खोशना कर दी थी हालांकि इससे पहले भी अपातकाल के मुद्दे पर बिजेपी कॉंग्रेस को घेड़ती रही है दरसल इंद्रा गांदी ने भारत में 25 जून 1975 से लेकर 21 मार जमी न्यूज यूट्यूब पर दी पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाए